शेयर बाजार में उतार चढ़ाव लगातार चलता रहता है। ऐसे में सही स्टॉक चुनना, वो भी जो आपको रिटर्न अच्छा दे सके, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब क्योंकि साल बदलने वाला है, चंद दिन के अंदर साल 2024 नए साल के तौर पे आपके सामने होगा। ऐसे में आपके पोर्टफोलियो में अच्छे स्टॉक होना ज़रूरी है जो अगले साल में आपको अच्छी कमाई करा सके। इसलिए आज हम आपको एक मल्टीबैगर स्टॉक बताने जा रहे हैं। नाम है शांति गियर्स लिमिटेड। इस कंपनी ने पिछले 5 साल में लोगों को अच्छा रिटर्न भी दिया है। पिछले एक महीने के लिहाज से अगर देखें तो शांति गियर्स लिमिटेड ने 24.78% का रिटर्न दिया है। 6 महीने में शांति गियर्स लिमिटेड ने 28.84% का रिटर्न दिया है। एक साल के लिहाज से देखें तो 79.72% का रिटर्न दिया है और अगर 5 साल के लिहाज से देखें तो इस कंपनी ने 360.10% का रिटर्न दिया है। इन आंकड़ों से साबित होता है कि अगर आप लंबी अवधि के लिए किसी भी कंपनी में निवेश करते हैं तो उसका रिटर्न हमेशा अच्छा ही बैठता है। और शांति गियर के मामले में 5 साल पहले खेला गया दाव तो आज अच्छा खासा मुनाफे वाला बनता है। अब आपको आसान शब्दों में बताते हैं कि 1 लाख के निवेश पर आज रकम कितनी बैठती। एक महीने के लिहाज से देखें तो ये रकम 1,24,780 के करीब बैठती। 6 महीने के लिहाज से देखें तो इस कंपनी में लगाया गया 1 लाख रुपया 1,28,000 के करीब हो गया होता। एक साल पहले अगर आपने 1 लाख लगाया होता तो ये करीब 1,79,000 होता और अगर 5 साल पहले 1 लाख का इसमें निवेश किया होता तो ये रकम बैठती करीब 4,60,000 से ज़्यादा। अब अगर आपने इसमें निवेश कर रखा है तो अच्छी बात, नहीं कर रखा तो आगे के लिए इस पर नज़र बना के रख सकते हैं। नए साल में ये आपको कमाई करा सकता है। इस शानदार रिटर्न को देखकर आप सोच रहे होंगे कि काश हमने भी समय रहते पैसा लगाया होता, लेकिन सोचिए मत, ध्यान रखिए आगे के लिए। देखा जाए तो इस शेयर ने निवेश करने वाले इन्वेस्टर्स का पैसा 5 साल के अंदर कई गुना बढ़ा दिया है। बुधवार 27 दिसंबर को कंपनी के शेयरों में तेजी देखी गई। ये करीब 10.70% उछाल के साथ 614 रुपए के स्तर पर बंद हुआ है। हालांकि इसका ओपन 27 दिसंबर का 563 रुपए का रहा था। वहीं 27 दिसंबर का हाई इसका 614 का ही रहा है। शांति गैस लिमिटेड के शेयर का 52 वीक का हाई भी 614 रुपये है, यानी शेयर अपने पीक पर ट्रेड कर रहा है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि कंपनी करती क्या है, इसके शानदार रिटर्न के पीछे वजह क्या है। तो आपको बता दें, शांति गियर्स गियर बनाने वाली भारत की टॉप कंपनियों में शामिल है। कंपनी गियर और गियरबॉक्स सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है। 30 सितंबर 2023 को समाप्त तिमाही के लिए टैक्स के बाद कंपनी 21 करोड़ के लाभ में थी, जबकि एक साल पहले इसी समान तिमाही में इसका प्रॉफिट 17 करोड़ था। वहीं परिचालन से राजस्व बढ़कर 135 करोड़ हो गया है, जो पहले 109 करोड़ था। तिमाही के लिए कर पूर्व लाभ 32% बढ़कर 30 करोड़ हो गया है, जो पहले 22.5 करोड़ था। कंपनी ने 149 करोड़ के ऑर्डर बुक किए हैं, जो कि एक साल पहले की अवधि की तुलना में 43% ज्यादा है। कुल मिलाकर शांति गियर्स शानदार तरीके से काम कर रही है और आगे इसमें ग्रोथ की संभावना भी दिखाई देती है। ये खबर हमने केवल आपकी जानकारी के लिए बनाई है। किसी भी प्रकार का निवेश करने से पहले इसमें अपने किसी वित्तीय सलाहकार की राय जरूर ले लें।